भारत माता की वंदे मातरम, वंदे मातरम, वंदे भारत माता की वंदे।
स्वतंत्रता दिवस के 75 साल पूरे होने पर भारत सरकार ने Azadi Ka Amrit Mahotsav अभियान शुरू किया था, जिसे साल भर से देश भर में अलग अलग कार्यक्रमों के द्वारा मनाया जा रहा है। इसी के तहत प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देशवासियों में देशभक्ति की भावना जगाने के लिए हर घर तिरंगा अभियान शुरू किया। इसका असर दिख रहा है, गांव हो या शहर, देश के असंख्य घरों की छतों पर राष्ट्रीय ध्वज लहराते दिख रहे हैं। लेकिन चलिए आपको एक अनोखा Azadi Ka Amrit Mahotsav दिखाते हैं, जहां किसानों ने अपने खेतों में तिरंगा लहराकर देश को धन्यवाद कहा। ये तस्वीरें हैं चंदौली की चहनिया ब्लॉक की, जहां किसानों ने अपने परिवार के साथ खेतों में आजादी मनाई और देश को धन्यवाद कहा। चंदौली को पूर्वांचल का धान का कटोरा कहा जाता है और यहाँ धान की फसल बहुत अच्छी होती है। और आज के समय यहाँ के किसान ऑर्गेनिक खेती से लेकर मॉडर्न फार्मिंग टेक्निक से धान की खेती कर रहे हैं। किसान हमेशा राजनीतिक पार्टियों के मुद्दे रहते हैं, लेकिन असल मायने में आज़ादी को लेकर देश के किसान क्या सोचते हैं, एक बार आप भी सुन लीजिए।
पूरा देश Azadi Ka Amrit Mahotsav मना रहा है, हर घर तिरंगा अभियान चल रहा है, लेकिन इस वक्त हम धान का कटोरा कहे जाने वाले चंदौली में हैं। चंदौली में किसान हैं जो खेतों में तिरंगा फहरा रहे हैं और आज़ादी का जश्न मना रहे हैं। आप देख सकते हैं हमारे पीछे ये तमाम जो है चहनिया ब्लॉक के जो है ये किसान हैं, बच्चे हैं, महिलाएं हैं और आप सुन सकते हैं जय जवान जय किसान के नारे लग रहे हैं। इसके साथ ही साथ भारत माता की जय के नारे लग रहे हैं। तो ये, ये उन्नतशील किसान हैं जो ऑर्गेनिक खेती करते हैं, आधुनिक खेती करते हैं, लेकिन ये धरती माँ की गोद में आकर के ये तिरंगा लहरा रहे हैं। छोटे-छोटे बच्चे भी हैं, इनका आप उत्साह देख सकते हैं। यहाँ पर ये मशीन भी रखी हुई है बीच में, जो किसानी के काम में आती है। महिलाएं भी हैं जो इस तिरंगा अभियान की मुहिम में शामिल हैं और इनके हाथों में तिरंगा है, होठों पर भारत माँ की जय है और दिल में भारत माता के लिए जज्बा है। आप देख सकते हैं ये महिलाएं भी हैं जो भारत माता की जय के नारे लगा रही हैं, बुजुर्ग महिलाएं भी हैं और दुल्हनें भी हैं। खास बात यह है कि घूंघट में भी जो है ये जो घर की दुल्हन है वो भी आई हैं और यहाँ पर इस जश्न में शामिल हैं। वंदे मातरम का की गूंज हो रही है, आप देख सकते हैं। ये, ये आप देख सकते हैं नीला आसमान है और बदली छाई हुई है, लेकिन बावजूद इसके इनका जोश कहीं से भी कम नहीं हो रहा है। वंदे मातरम और भारत माता की जय के जयकारे गूंज रहे हैं। और ये चहनिया ब्लॉक का हरदनजूड़ा गांव है, जहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से आज़ादी का जश्न मनाया जा रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने आह्वान किया था कि हर घर तिरंगा अभियान चलेगा, लेकिन यहाँ तस्वीरें कुछ अलग ही कहानी बयां कर रही हैं। जय जवान जय किसान के नारे लग रहे हैं और यहाँ पर जो महिलाएं हैं, पुरुष हैं, बच्चे हैं, वो तमाम लोग जो हैं वो आज़ादी के जश्न में सराबोर हैं। यहाँ के जो किसान हैं जयंत सिंह, इनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं कि आ, आ, कुछ किसानों से भी बात करेंगे कि क्या कहना है, क्या मकसद है इनका। और आ, ये देख सकते हैं आप, भारत माता की जय के जयकारे लग रहे हैं। तो जयंत सिंह हैं जो यहाँ के उन्नतशील किसान, इनसे बात करते हैं। जयंत जी, ये बताइए कि हर घर तिरंगा, लेकिन यहाँ तो हर खेत में तिरंगा दिखाई दे रहा है।
भाई साहब, देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने एक आह्वान किया है कि किसान हमारा समृद्ध हो और उसके लिए भारत सरकार की बहुत सी योजनाएँ हैं। उनके प्रचार प्रसार में सरकार ने काफ़ी धन खर्च किया है, सुविधा मुहैया करा रही है और हम धरा सनातन धर्मावलंबी हैं। देश के प्रधानमंत्री के राजा के रूप में स्वीकार करते हैं, उनकी कही हुई बातों को अक्षरशः पालन करते आए हैं। ये हमारी परंपरा रही है। हम खेत से किसान को इसलिए मैसेज देना चाहते हैं, तिरंगा खेत पे इसलिए फहरा रहे हैं कि उनके सपनों को साकार करने के लिए, उनके सपनों का भारत बनाने के लिए किसान को समृद्ध होना आवश्यक है और सरकार की सुविधाएँ लेकर के किसान समृद्धशाली हो सकता है।
जयंत जी, आपके दादाजी भी फ्रीडम फाइटर थे, तो ये जज्बा तो आपको विरासत में मिला है, क्या कहना चाहेंगे?
इस जज्बे के विषय में तो यही कहना है कि हम हमेशा से भारत माता को अपनी माता के स्वरूप में स्वीकार करते आए हैं और देश के खुशहाली के लिए हमेशा हमारे परिवार ने बलिदान दिया है, त्याग किया है और उस परंपरा को हम आज भी कायम रखे हुए हैं।
आ, कुछ और किसान हैं, युवा किसान भी हैं, इनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं। आ, क्या नाम है आपका?
जी, माधवेंद्र प्रताप सिंह।
माधवेंद्र जी, धरती माँ की गोद में तिरंगा फहराया आप लोगों ने, क्या संदेश देना चाहते हैं, क्या मकसद है?
जी, संदेश हम ये देना चाहते हैं कि जब बहुत पहले भारत को सोने की चिड़िया कहा जाता था तो उस समय कृषि उत्तम स्थान पे थी। तो इस समय जो है कि भारत का आज़ादी का अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, तो कृषि किसानों की एकता ही है जो फिर से भारत को सोने की चिड़िया बना सकता है। तो इसी वजह से हम लोग सारे किसान मिलके हर खेत तिरंगा अभियान चला के हर खेत में तिरंगा फहराया जा रहा है और सबको एक किया जा रहा है, क्योंकि भारत की एकता ही जो है कि हमको विश्व के पटल पे पहचान दिलाती है।
निश्चित रूप से भारत की एकता जो है वो विश्व पटल पर पहचान दिलाती है भारत को। आ, किसान और भी हैं, और लोग इनसे बात करते हैं। ये बुजुर्ग किसान हैं हमारे साथ। बाबूजी, क्या नाम है आपका?
कैप्टन रामनवल सिंह।
आप सेना में भी रहे हैं, तो ये तो बड़ा संयोग की बात है और किस्मत की बात है कि आपने सेना में देश की रक्षा की है और आज धरती माँ की गोद में झंडा फहरा रहे हैं।
जी हाँ।
क्या कहना चाहेंगे आप?
ये मैं कहना चाहूँगा कि जो है आज जो अमृत महोत्सव मनाया जा रहा है, इसका बहुत बड़ा गर्व है। और प्रधानमंत्री मोदी जी ने जो ये वो शुरू किया है योजना, इससे जो है पूरे किसानों का लाभ है और हमेशा हमेशा के लिए सब लोग समृद्ध होंगे। और मैं यही चाहूँगा कि हमेशा धरती माता की गोद में सब लोग मिलकर हमेशा काम करते रहें और करें।
आ, कैप्टन साहब, आपने लड़ाइयाँ भी लड़ी होंगी, तो कुछ संस्मरण सुनाइए, किस किस लड़ाई में आप शामिल हुए थे?
पैंसठ और इकहत्तर की लड़ाई में, इकहत्तर की लड़ाई में हम बांग्लादेश में थे, कुश्तिया में। कुश्तिया, रजौरी और आपका जो है खुलना, उसमें जो है हम लोगों ने अपना जो है योगदान दिया था।
आ, अपने सहयोगी से थोड़ा सा क्लोज आ जाएं और कैप्टन साहब को थोड़ा सा क्लोज दिखाएं। देखिए ये कैप्टन साहब हैं जो जिन्होंने लड़ाई लड़ाई लड़ी है देश के लिए। तो ये बताइए कि क्या अनुभव रहा आ, पाकिस्तान से लड़ाई और चाइना से लड़ाई, और आज क्या देखते हैं, कितना बदलाव देखते हैं आप?
बदलाव उस समय जो है रक्षा क्षेत्र में बहुत कमी थी, लेकिन आज जो है मोदी जी के समय में जितना समृद्धि रक्षा में हुई है, इसका बयान नहीं किया जा सकता। और मैं यही चाहूँगा कि हमेशा भारत देश के हित में जो भी यहाँ आए, जैसे मोदी जी ने किया है वैसे ही करे।
तो निश्चित रूप से ये जज्बा है। आ, ये चंदौली के लोग हैं आ, जो धान का कटोरा कहा जाता है, कृषि प्रधान इलाका है, और यहाँ हर घर तिरंगा अभियान तो चल ही रहा है, साथ ही साथ हर खेत तिरंगा अभियान भी इन किसानों द्वारा, इन अन्नदाताओं द्वारा चलाया जा रहा है। आप सभी को चंदौली से उदय गुप्ता की तरफ से स्वतंत्रता दिवस की बहुत बहुत शुभकामनाएं।
चंदौली से उदय गुप्ता की रिपोर्ट, UP Tak.